सीयम उमर अब्दुला आज जब पीम मोदी से मुलाकात करेंगे जब कश्मीर से गौर बड़ी खबर दिल्ली में आज मुखे मंत्री की मुलाकात होनी है और ये मुलाकात पहले से ही तैमानी जा रहे हैं राजी के दरजे की महाली को लेकर ये मुलाकात होना समधव है और बीती रात ग्रह मंत्री अमच्चाह से भी मुखे मंत्री की मुलाकात हो चुकी है अभी अभी जमो कश्मीर के अंदर सरकार का गठन हुआ है और ये सरकार लगभग 6 सालों के बाद जमो कश्मीर वास्यू को मिली है और इस सरकार का जो बॉडिलेंग में थे इस सरकार की जो अब रूप रेखा है वो थोड़ी सी अलग है क्योंकि जमो कश्मीर में परस्तितिय काफी बदली हुई हैं 2019 में जब धारा 370 को हटाए गया तो यहाँ पर काफी चीजे बदली जब कश्मीर को राज्य से यूटी बना दिया गया और तबाग जो नियम होते हैं वो उनको शिफ्ट करना पड़ा उस वजह से अब यहाँ पर सरकार का अभी तक का जो गूल है वो उतना कारगर नहीं है लेकिन जिस तरह से सरकार पहली ही मुविंट पर जो राज्य के दर्जे को लेकर प्रस्ता अपास हुआ है उससे ये साफ है कि सरकार यहाँ पर आजादी से काम करना चाहती है अपने पावर्स अपनी शक्तियों के साथ काम करना चाहती है जुनता के ल बिल्कुल इसे के साथ फिल हाद आपको बता दे कि अमर उब्दुल्ला यानि कि जमुकश्मीर के मुख्यमंत्री पीम मोधी से मुलाकात करेंगे और सबसे एहम मुद्दा राज्य के दर्जे की भाली को लेकर चर्चा की जाएगी और और वी बाकी सारे मुद्दों पर लेकर ये चर्चा ये बैटरी की जा रही है और फिलहाल जुस तरीके से जमु कश्मीर की अगर बात की जाए का अंदर बल अटैक के बाद एक बार फिर से मौल भी गड़ता हुआ नजर आया है उसको लेकर भी कही न कही चर्चा की जाएगी क्योंकि ये बात साफतोर पर कही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से मुख्य मंत्री उमर अब्दुल्ला जो है वो मिलने पहुंचे है बिल्कुल ये मुलाकात काफी एहम माने जा रही है क्योंकि उमर अब्दुला के मुख्य मंत्री की बनने के बाद ये तवाम कयास लगाये जा रहे थे कि जस तरह से मैनेफेस्टों उन्हों ने सामने रखा था, तो उस मैनेफेस्टों के आधार पर ही काम करेंगे, तो पहला प्रस्ताव जो है, वो राज्य के दर्जे को लेकर पास किया गया, अप्रस्ताव सामने आया, कैबिनिट की जरी और उसके बाद LG की मोहर भी प्रस्ताव पर लग गई और अब यह सीधे इसका जो जड़ है जहां से चावी हें केंद्र सरकार के पास है क्यूंकि जब राज्य का दर्जाय यहां पर भाहल होगा तो उससे पहले एक सवयधानिक प्रक्रिया होगी कानुनी प्रिक्रिया होगी, जिसमें पहले केंदर सर्कार को ये बियुद पास कराना पढ़ेगा, उसके बाद ये राज्य समहा में जाएगा, उसके बाद राश्टपती की मंजोरी जरूरी है, और ये तौाम परिक्रियाओं के बाद, ये तौाम पढ़ाओं के बाद, जब एक-एक क उसके लिए ये सब पहले जानना जरूरी है कि अन्दर केंद्र शरकार का इस तुमें रूप कितना है बाभिन कुण राजी का दर्जा सेन्गू है प्रधान मंत्री मोधी ने भी अपने भाशनों के जर्ये कई जगाओं पर जिक्र किया है लेकिन उन्होंने ये जिक्र किया था कि बीजेपी ही यानि जो केंद्र में सरकार है वो ही आपको पूर्ण राज्य का दर्जा दिला सकती है अब जिस तरह से नैशनल कॉंफरेंस और क के बीज गठबंदन की जो सरकार वनी है पूर्ण बहुमत के साथ अच्छे नंबर्स के साथ उससे ये लगता है कि इस वक्त नैशनल कॉंफरेंस भारी पड़के भी नजर आएगी मादला सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुँचा है और जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के हस्तक के बाद जमुकश्मीर के अंदर विधान सभा के चुनाव कराएगे और अब ऐसा लगेगा कि हो सकता इस सुप्रीम कोर्ट इस पर कोई बड़ा पैसला देगी और जल से जल जमुकश्मीर वास्यों को राज्जी का दर्जा मिल पाएगा रूपा लिकुल इसे के साथ अगर बात की जाए विधान सभा चुनावों की तो उससे पहले भी मैनिफेस्टों में भी ये चीज रखी गई कि जमुकश्मीर के लोगों को अगर नाशनल कॉन्फरेंस और कॉंग्रेस की सरकार आती है तो जमुकश्मीर को राज्य का दर्जा जो है वो बापिस दिया जाएगा जहां 2019 की बात की जाए तो इस एतिहासिक फैसले के बाद ये केंद्र सरकार के अंडर जो है जो है जमुकश्मीर यूटी चल रही थी और अब ये देखने वाली बात है कि राज्य के दर्जे की बहाली के मुद्दे को लेकर जो बाचीत की जाने वाली है उसमें किस तरीके स अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ नाइसे फिराजे के दर्जे की बात की जाए बलकी और भी ऐसे मुद्दे है जिनको लेकर चर्चाई की जाएंगी जमकश्मीर के कुछ एहम मुद्दो को लेकर दिल्ली में चर्चाई की जाने वाली है और इसको लेकर फिलाल ये कहा जा रहा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ ये बात चीत कुने वाली है प्रधान मंत्री मोद्दी से होगी तो पूर्ण राजी के दरजे को लेकर ये बात चीत होगी लेकिन क्या केंद्र सरकार का पूर्ण राजी को दरजे को लेकर ये विजन साफ है कि जी बिल्कुल अब समय आ चुका है देने का अब देखेंगे दिल्ली के अंदर एक बड़ी डवर्टमेंट होने जाने ही है और थोड़ी देर में इंतजार इस बात का भी है अभी भी हम जो लेटेस अबडेट देख पार है करना है और साड़े बारा से तेरा घंटू का ये समय लगता है और दिल्ली पहुंचने के बाद उनकी जो आज टॉप लेवल की डेलिबरेशन होनी है जो मुलाकाते होनी है उनमें अभी अभी तरक हमें जानकारी है और दोपहर के बाद एक समय तैय किया जाएगा जिसकी इंपॉर्मेशन थोड़ पिर में सामने आ जाएगी क्योंकि पी-म का सबसे पहला इंतजार था जिन भी भी आईबी से या सेंट्रल लीडर्शिप से या सेंट्रल कमार्ण से मुलाकात अमर अब्दुल्ला को करनी है उनमें इंपॉर्टेंट बात ये है कि एक तो मुलाकात हो चुकी है और दो इनमें इंपॉर्टेंट चीजें थी कल की और आज की मुलाकात और बेठने चाहए वो तीस मिनिट पत्षीस मिनिट या बीस मिनिट की मुलाकात हुई हो आपको याद होगा अधिक शीटल के दो तीन महीने के अंदर ये पूरा प्रोसेस पुलिटिकली हो या अगर लीगली कुछ फॉर्मेलिटीज करनी है वो भी कम्प्लीट होना चाहिए तो एक तो वो वादा किया गया था और एक रेजलूशन आर्टिकल 375 एक आ गया था कि विधानसभा के अंदर उसको भी पारित करने की कोशिश होगी पहला वादा तो पूरा हुआ फर्स्ट कैबिट में और वो रेजलूशन उमर अब्दुल्ला हमारी जानकारी के मताबिक उनके जो करीबी है उनसे हमारी बात हुई बता रहें कि वो अपने साथ लेकर गए यानि जो हाड़ कॉपी है वो उमर अब्द प्रदीश को डिसंप पावर यूटी कहा जाता है इसको पूरी तरीके से काम करने का अवसर जो है वो सरकार के पास रहें या उनको मौका मिले एक तो उस लोग उसको लेकर एक डिवलेप्मेंट होने जा रही है दूसरी बात ये कि कभी भी आप किसी भी राज्य को देखें ये कभी भी संभव नहीं होता कि आप केंदर के साथ अगर तालमेल ना बिठाएं कोडिनेशन अच्छा ना करें अगर कहीं पर थोड़ी सी भी कहीं खिंचातान होती है तो उसका नतीजा होता है किसी भी स्टेट के अंदर चाया बजट्स देखें सरकार के फैसले देखें बड़े आप रेजोलुशन्स देखें प्रस्ताव पारित होंगे लेकिन कोई प्रस्ता से तरिके स्टिती में है कि वो जब कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा वापिस दे अगर आप दो महीने पीछे वाले स्टेट्मेंट्स की तरफ चले जाएं तो चाहे वो पी-ए चार सालों में जिसको बारबर कहा जाता रहा कि जब हालात जमकश्मीर के अंदर ठीक होंगे सिच्वेशन स्टेबलाइज होगी तब राज्य का दर्जा मिलेगा लेकिन उसी लाइन को चुनाव से ठीक पहले चेंज किया गया और पी-एम हो बाकी तमाम लोग हो उनके जित तब्दीली देखी उस पदलाव का उसका रजल्ट हम यह देख रहे हैं हो सकता है थोड़ा और समय लगे क्योंकि अभी हमें इंतिजार इस बात का भी करना होगा सरकार की तरफ से इस पर क्या किया जाएगा यह जवाब हमें कम से कम डिसेंबर और जेन के आसपास मिलेगा आज अंदाजे लगाना यह शायद आसान होगा मगर आप देखेंगे विंटर सेशन पार्लिमेंट का होगा लोगसभा के अंदर यह एक लंबा प्रोसेस है यह बहुत सारे लोग शायद इसको समझना पाएं जिनको लग रहा होगा कि अनाउंसमेंट कर दी गई हो गया ऐसा मंत्राले ने काम करना है वागी तमाम लोगों ने तो एक लंबा प्रोसेस है और अभी लोगसभा के उस सत्र का भी इंतजार करना होगा दूसरी बात कि आज जो मुलाकातों की बात हो रही थी उसमें हमारी जानकारी के मताबिक चार तारीक को जब यहां विदान सबा का सत् सरकार खुद जमकश्मीर का बजट तयार करेगी जो अब तक केंद्रशासित प्रदेश का दिल्ली से होता रहा है उस बजट को बनाने से पहले फाइनस मिनिस्ट्री ट्रांस्पोर्टिशन के मिनिस्ट्री फूड एंड सिविल सेप्लाइज की मिनिस्ट्री यह वो मंत्राल के साथ बेहतर तरीके से कॉर्डिनेशल हो शायद उसके लिए एक रास्ता भी खोलने की तयारी होगी दूसरा important development वो यह होगी कि PM के साथ मुलाकात बात दो पहर होगी लेकिन समय सिर्फ निरधारित होगा और वो कितने बजएगा होगा वो शायद थोड़ दिर में clear हो जब पीम दिल्ली में इंडरा गांधी इंटरनाशनल एरपोर्ट पर पहुंचेंगे शिर्फ बहुत बहुत शुक्री आसिफ हमारे से जुड़ने के लिए और बहुत important बाते आसिफ कहीं है कि लोग इसे आसान ना समझें क्योंकि एक आसान प्रक्रिया नहीं है एक समयधानिक प प्रक्रिया चलेगी बिल पेश होगा उसके बाद आगे ये प्रक्रिया चलेगी फिर राष्ट्पती तक ये बात जाएगी और राष्ट्पती इस पे अंतिम महर लगाएगी ये अभी इंतजार हमें करना पड़ेगा